मैं अभी ये बताने जा रहा हूँ कि जो डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट आप पढ़ते हैं Vector Calculus में, उसका एक्चुअली में बेनिफिट क्या होता है। जैसे ये दो वेक्टर्स हैं, ठीक है, इन दोनों का डायरेक्शन अलग अलग है, इसमें दिखा सकते हैं। जैसे ये वेक्टर है, ये वेक्टर है, ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, ठीक है, ये ए है, ये बी है। अगर जो इनका हम डॉट प्रोडक्ट करते हैं, यानी ए डॉट बी करते हैं, तो ए बी कॉस थीटा होता है, आप लोगों को पता ही होगा, ये थीटा इनके बीच का एंगल होता है, ठीक है। ए क्रॉस बी करते हैं तो ए बी साइन थीटा होता है। अब ये रिप्रेजेंट क्या करता है ये देखते हैं। इसमें मान लो ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, ये हमारा फोर्स ए है, ये फोर्स बी है, ये एक पॉइंट पे अप्लाई कर रहे हैं। तो ए डॉट बी का मतलब होता है इस वाले का इस पे क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है इस डायरेक्शन में, यानी इस वाले लोड का इस वाले लोड पे ए डॉट बी है ना, तो इस वाला लोड इस पे कितना इम्पैक्ट डाल रहा है ऐसे करके, ठीक है, इसका कॉस किस साइड बिलोंग कर रहा है। और जो ए क्रॉस बी हम पढ़ते हैं तो इन दोनों लोड का कंबाइन इस डायरेक्शन में, यानी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कितना इफेक्ट पड़ रहा है, ठीक है। यानी अगर जो ऐसे दो लोड एक जगह लग रहे हैं तो उसका इस डायरेक्शन में इसका इम्पैक्ट कितना है और इस डायरेक्शन में इसका इम्पैक्ट कितना है, ये हम ए डॉट बी और ए क्रॉस बी से समझ सकते हैं, ठीक है। Thank you.